हेलो जी नमस्कार, मैं अनुज भारत बेंगलोर से। जैसा कि हमारे पास एक यहाँ पे मारुति का जो स्विफ्ट डीजल वर्जन गाड़ी है उसका हमारे पास यहाँ पे oil pump पड़ा हुआ है, ठीक है जी। ये अक्सर क्या होता है, जब भी हम इंजन का काम कराते हैं या टाइमिंग का काम कराते हैं या एक ऐसा किलोमीटर आता है, डेढ़ लाख दो लाख किलोमीटर आता है, जिसके वजह से मैकेनिक भी बोलता है कि भाई ये चेंज कर दो, या इसमें प्रॉब्लम आ जाता है तो हम लोग बेशक आराम से चेंज कर लेते हैं। लेकिन कभी हम लोग ये समझने का प्रयास नहीं किए कि आखिर जो ये oil pump है इसके अंदर का mechanical जैम कैसा होता है, इसके अंदर का फंक्शन कैसा होता है, ये काम कैसे करता है। तो आज वही हम बताने वाले हैं विस्तार से, और खोल के हम भी देखेंगे और हम भी समझने का प्रयास करेंगे कि आखिर इसके अंदर होता क्या है कि कोई वर्कशॉप वाले या कोई मैकेनिक बोल देता है कि भाई ये oil pump जो है अब चेंज कर दो, ये प्रॉब्लम आ गया। क्या इसके अंदर कोई रबर होता है, क्या इसके अंदर कोई इलेक्ट्रिकल मोटर होता है? हम वही आज डाउट को क्लियर करने वाले हैं। तो चलिए हम इसको आराम से रिमूव करेंगे और एक एक चीज़ जानेंगे कि आखिर ये चेंज हर मैकेनिक क्यों करवा देते हैं इंजन करने के समय, आखिर ये फेल क्यों हो जाता है। चलते चलते गाड़ी सीज हो जाती है तो हर मैकेनिक बोलता है या गाड़ी वाला बोलता है भाई तुम्हारे गाड़ी का जो है oil pump सही नहीं था, इसके लिए क्या हो रहा है कि गाड़ी जो है तुम्हारा सीज हो गया है, या ऐसा साउंड आ रहा है या वो लाइट ब्लिंक कर रहा है। तो आज अच्छे से समझने का जी प्रयास करेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पे देखूंगा तो यहाँ पे आपको दो टेन साइज़ का छोटा छोटा बोल्ट मिल जाएगा जी। तो सबसे पहले मैं टेन साइज़ का बोल्ट को रिमूव करूँगा। छोटू हमारा हेल्प करेगा इसमें, छोटू आइए। तो पहले टेन साइज का दो बोल्ट खोलेंगे जी। थोड़ा ये खोलना तकलीफ होता है क्योंकि बहुत, इसके लिए मैंने एक बार इसको ट्राई किया था खोलने का, जब खुल गया। इसके अंदर का तो अभी mechanical जैम मुझे भी पता नहीं कि किस तरह है, बट ये मैं सिर्फ और सिर्फ यहाँ जहाँ से ऑयल घसीटता है इसका जो है बाड़ी हिस्सा जो है उसको मैंने खोलने का प्रयास किया और बेशक खुल गया। तो यहाँ तक तो जो काम है इस तरह का बोल्ट होता है जी, देख लीजिए, ठीक है। टेन साइज़ का बोल्ट आपको मिल जाएगा, ये रफ थ्रेड में आता है। तो आपको दो बोल्ट यहाँ पे खोल के साइड में रखना है जी। बाकी ये समझ लेंगे कि ये क्या होता है। oil pump नीचे हो, ये सेंटर में होता है, जब भी घूर्णन करता है क्रैंक शाफ्ट तो उसके मदद से क्या करता है, यहाँ से सिर्फ और सिर्फ समझ लीजिए एक पाइप है, जैसा किसी पानी को घसीटने के लिए या पानी को दूर तक पहुँचाने के लिए एक पाइप का उपयोग किया जाता है, सेम उसी तरह ये पाइप है जो ऑयल को ऊपर पहुंचाने में oil pump को मदद करता है जी। तो ये इसमें तो कुछ है नहीं, बस सिर्फ और सिर्फ ये पाइप है। यहाँ पे एक फिल्टर दिया हुआ है, जो भी कचरा मेटल पार्टिकल्स बड़े बड़े कण जैसे मेटल कोई फूट जाता है या एक्सीडेंट होता है गाड़ी क्रैंकेज चैम्बर में जाके वो अटक जाता है, तो वो इंजन के सहारे पूरा इंजन में घूमे ना, इसके लिए यहाँ पे एक फिल्टर दिया हुआ है जी। तो यहाँ तक तो आप अच्छे से शायद समझ गए होंगे। तो इसको चलिए जी साइड में रखते हैं। बाकी हमारा फोकस है इस गाड़ी का oil pump को। तो oil pump को खोलते हैं जी, रिमूव करिए छोटू। इसमें आपको स्टार बीट बहुत ही कॉस्टली, बहुत ही बढ़िया वाला यूज़ करना पड़ेगा।
और पूरा ग्रिप इसी के ऊपर बना के रखना, नहीं तो स्लिप होने का चांसेस रहता है। फिर भी स्लिप हुआ तो भी मैं आपको खोलने का जी दिखाऊंगा। बोलिए, अभी एक स्क्रू रिमूव हुआ है, बाकी एक स्क्रू जो है वो रिमूव नहीं हो पा रहा है। एक और साउंड आप सुन रहे होंगे कितना कटक करके साउंड आ रहा है जी। हम्म, एक और खुल गया, बस एक बार और इसको प्रयास करेंगे। इसमें पांच स्क्रू वाले बोल्ट दिया जिसका थ्रेड टेन साइज है जी, ठीक है जी। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये भी स्क्रू थोड़ा रिमूव किया, ये भी किया, ये भी किया, बट ये जो स्क्रू है वो रिमूव नहीं हो रहा है जी। तो इसको हम प्रयास करेंगे कि रिमूव करने का, अगर फिर भी रिमूव नहीं होता है तो अपना जो देसी तरीका इंडिया का वो यूज़ करेंगे और फट से भाई खुल जाएगी। छोटू इसको देखिए, इसमें थोड़ा बीट को ऊपर से प्रेस करना पड़ेगा और मैं इसको पकड़ूंगा, खोलो छोटू। आखिर में ये स्क्रू जो है खुल ही गया। तो इसको चलिए जी क्लीन से मैं आपको दिखाने का प्रयास करूंगा। यहाँ पे स्क्रू है, मैं इस पूरे को अच्छे से खोलूंगा जी। यहाँ पे खुल गया। अब इस, इसके ऊपर का जो सबसे ऊपर वाला प्लेट है इसको मुझे हटाना है, और ये तो ऐसे नहीं हट रहा है क्योंकि इसमें थोड़ा जो ऑयल है वो चिपचिपा ऑयल की मदद से ये चपक गया था। तो बाकी यहाँ पे ये प्लेट है और प्लेट जैसे ही आप हटाएंगे तो यहाँ पे आपको यहाँ पे दिखेगा, दिख रहा है ना आपको, बढ़िया से दिख रहा होगा। छोटू थोड़ा पास में लाने का कोशिश करो, सिर्फ oil pump के पास, थोड़ा और नज़दीक में ले आई। बस ये जो है oil pump, इसके अंदर का mechanical जैम कुछ ऐसा है जी। अब क्या है कैसे है पहले मैं समझ लेता हूँ, फिर आपको जी दिखाता हूँ। मैं इसको थोड़ा साफ़ करने का प्रयास करूँगा। बाकी यहाँ पे दोनों टाइमिंग दिए हुए हैं तो मैं इसको निकालता हूँ, ठीक है। और डाल, अभी जो है इसका टाइमिंग रॉन्ग था क्योंकि ये जो आपको एरो मार्क छोटा सा दिख रहा है और ये एरो मार्क दिख रहा है, ये दोनों मुझे सामने करके ही डालना है जी। और बाकी एक यहाँ पे है चूड़ी जैसा, तो इसको साइड में रखूँगा और इसको भी साइड में रखूँगा। बाकी बात कर लेंगे तो इसके अंदर अब कुछ भी नहीं है जी, ठीक है। इसके अंदर से कैम शाफ्ट, क्रैंक शाफ्ट गुजरता है और बाकी ऑयल पूरे गाड़ी में सर्कुलेशन करने का काम सिर्फ और सिर्फ यही दो गियर करता है। ये जो दो गियर है इसी में पूरा भाई खेल है। ना तो इसमें कोई स्क्रैचेस हुआ है, ना तो ये टूट फूट हुआ है, ना तो ये इसको कुछ दिक्कत है। आखिर हम इसको चेंज क्यों कर लेते हैं, सबसे बड़ा मुद्दा हो जाता है कि आखिर हम जब भी इंजन हमारा सीज होता है तो इसमें क्या हो जाता है कि इंजन जो ऑयल है वो ऊपर की तरफ नहीं जा पाता है।
तो वो एक ही चीज़ है, वो क्या है, सिर्फ और सिर्फ ये गियर के प्रॉब्लम्स होता है। आपको अच्छे से समझाता हूँ जी। देखिए पहले तो समझिए ये जो गियर है, ठीक है, दोनों साइड से देखेंगे तो सेम ही आपको दिखेगा। यहाँ पे एक एरो मार्क दिखेगा जो हमेशा टॉप में रखना है, बाकी इस समय कुछ भी नहीं है। और बाकी यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, तो मैं ये क्या करता हूँ, ये टॉप वाला देख के ऊपर की तरफ रखता हूँ जी, ठीक है। तो बिल्कुल अपने पोजीशन में आ गया है और इसको मैं घुमाने का प्रयास करूँगा तो ये बिल्कुल जो है घूम रहा है, ठीक है। अब इसको मुझे कहीं पे छोड़ देना है, या नहीं कि यहाँ पे छोड़े यहीं पे छोड़े, मुझे कहीं पे इसको छोड़ देना है। और इसको जो गियर है, और गियर में देखिए एक छोटा सा यहाँ पे मतलब आगे की तरफ ये बड़ा सा कोर निकले हुआ है और यहाँ पे नहीं है, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे मेरा एरो मार्क। तो मैं एरो मार्क के पास रखने का प्रयास करता हूँ। यहाँ पे देखिएगा मैं दोनों मिलाऊंगा तो आप देख सकते हैं जी बिल्कुल दोनों एरो मार्क मैच कर रहा है, मतलब जीरो पॉइंट पे है जो बिल्कुल मैच कर रहा है। अब क्या करना, मैं इसको घुमा के देखता हूँ, ठीक है, आखिर होता क्या है। मैं इसको उल्टा घुमाऊँ या सीधा घुमाऊँ, ठीक है, ये अपने पोजीशन से थोड़ा चेंज हो गया है। क्या ये चेंज हो गया तो इससे भी कोई दिक्कत हो सकता है? तो मैं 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 तो बोलूँगा कि नहीं, चेंज होने दीजिए, कुछ भी इससे प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि इस पुली पुली में जो है कहीं पे बेंड जैसा नहीं दिए हुआ है, कहीं पे टेढ़ा नहीं दिए हुआ है, आप कहीं पे उसको डाल सकते हैं। फेल होने का सबसे बड़ा रीज़न क्या होता है, जितना इसको थिकनेस बना के है कंपनी की, भाई इतना जो है इस पे मटेरियल रहना चाहिए, इतना ये दोनों के बीच में गैप होना चाहिए। वो चल चल के चल चल के होता क्या है, थोड़ा घिस जाता है। घिसने की वजह से क्या होता है, जो हमारा ऑयल है वो सही से मतलब ये कंप्रेशन नहीं बना पाता है, जिसके वजह से ये घिस पाए इंजन ऑयल, ठीक है। कहीं से ना कहीं से इसमें एयर पास हो जाता है या लीक हो जाता है, उसके वजह से क्या होता है इसमें ऑयल खींचना बंद कर देता है। कभी कभी तो देखा हूँ इसके अंदर जो है स्क्रेचेज आ जाता है, जैसा कि यहाँ पे दिखाने का प्रयास करूँगा। देखिए ये पूरा में यहाँ पे घिसा घिसा हुआ टाइप दिख जा रहा है, ठीक है। मतलब सीधे सीधे बात करूँ इस पॉइंट पे तो कंपनी जो थिकनेस बना के है कि दोनों में गैप जो है इतना परसेंट होना चाहिए, वो थोड़ा भी घिसने के बाद बिना ऑयल के गाड़ी जब चलाते हैं ना, अब समझिए डेली इंसान सुबह शाम खाना खाता है और उसको एक से दो दिन खिला दीजिए तो बोलेगा कि कुछ हमको हो नहीं रहा है, लेकिन अंदर से उसको जो है प्रॉब्लम हो जाता है।
उसी तरह इसमें है। भरपूर इसको ऑयल दीजिएगा तो मस्त लाइफ टाइम चलेगा। जहाँ इसमें थोड़ा भी इंजन ऑयल कम किए या बार बार आप इंजन ऑयल को कम कर रहे हैं तो इसके अंदर क्या होता है, मेटल जो है, मेटल भी घिसता है भाई। ये नहीं कि मेटल है तो कभी घिसता ही नहीं, ख़राब ही नहीं होता, ऐसा बात नहीं है। मेटल भी घिसता है और कम होता है। तो शायद मैं जो समझाने का प्रयास किया हूँ आप लोगों को शायद समझ में आ ही गया होगा। अगर इसमें कुछ गड़बड़ मैं बोला हूँ तो आप प्लीज़ कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइए कि anuj bhai ये ऐसा नहीं ऐसा है, क्योंकि मैं भी भाई इसको पहली बार खोला हूँ और मैं भी प्रयास किया हूँ आपको समझाने का और ख़ुद से समझने का। तो उम्मीद है कि हमारी ये video आपको पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक करिएगा एंड सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट video में नए टॉपिक के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत। चलिए इसको असेंबल करते हैं और स्क्रैप रूम में डालते हैं। ओके जी, थैंक यू।